गुड मॉर्निंग स्टुडेंट्स, आएम इंजिनीर आजे, वेलकम ओल आफ यू इन डिजिटल क्लासेज प्रोएड़ेड़ रास्तान अकेडमी चुरू फोर प्रिप्रेशन ओफ एंट्रेंज, एक्जाम ओफ, सेनेक स्कूल, मिलिटरी स्कूल, रायम सी, राय स्पोर्ट्स स्टुडेंट्स यह अपने क्लासे सामाने ग्यान की, अपना लास्त क्लास से टोपिक चल रहा था, नदियों के किनारे बशे विश्वा के पर्मुख नगर, कि विश्वा के वो नगर जो कोई बड़ी नदी है, उसके किनारे पर बशे हुए है, तो इस सहर के पास से क्या है उस नगर के पास से क्या है, नदी गुजरती हो, उसके किनारे पर वो बसा हुआ हो, तो इसको अपने दोट केटेगरी में डिवाइन किया है, एक तो क्या है नगर, उस नगर का नाम है, जो नदी के किनारे बसा हुआ है, दूसरा है नदी, और ये उस नदी का नाम है, जिस हांकूव यह यांग शिक्यांग नदी के किनारे बशा हुआ है। तट्र क्युश्ण एक हांकूव नगर कौनसी नदी के किनारे बसा हुआ है तो यांग नगर कोन नगर कौन से देश में आंकोरो नगर चीन दिए थिम्हें है दोनों चीज़े आपको याद रहने चाहिए इसलज hmm काईरा जो नगर है वह मिस्डर देश में थिक है मिस्डर देश में है और यह नील नदी के किनारे बसा हुआ है ठीक है तो क्योशन पुटब होता है कि काई रा नगर कौन से नदी के किनारे बशा हुआ है नील नदी के किनारे और आपको यह भी ध्यान देना चाहिए काई रा नगर कौन से देश में है मिस्टर में ठीक है अब थाड तीसरा है व्यूनस आयस ठीक है नगर का नाम क्या है व्यूनस आयस और यह अर्जेंटिना में है देश कौन सा है अर्जेंटिना ठीक है और यह लापलाटा नदी के किनारे बशा हुआ है ठीक है तो क्योशन पूटब होगा आपका व्यूनस आयस नगर कौन सी नद नदी के किनारे बसा हुआ है लापलाटा और यह कौन से देश में है अर्जेंटिना में होर्थ है चोथा है अंकारा अंकारा है जो नगर वो ट्रक्की देश में और यह किजिल नदी के किनारे बसा हुआ है तो क्यों संपूटब होता आपका अंकारा नगर कौन सी नदी के किन कि देश में नेक्स्ट है डूंडी डूंडी जो नगर है वो स्कॉट्लेंड में है और यह टे नदी के किनारे बसा हुआ है ठीक है तो आपके क्योशन पूट अप होता है डूंडी नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है टे और कौन से देश में है स्कॉट्लेंड में ने में है और ये मर्सी नदी के किनारे बसा हुआ है तो क्यों सन पूट अप होगा आपके लिवर्पुल नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है मर्सी नदी के और ये लिवर्पुल नगर कौन से देश में है इंगलेंड में नेक्स्ट है आपके कोलोन नगर और ये कोलोन है वो जर्मनी में है, जर्मनी देश में है, और यह कोलोन नगर है, यह राइन नदी के किनारे बसा हुआ है, तो क्यों सन पुट अप होगा आपके, कोलोन नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है, राइन नदी के किनारे, और कोलोन नगर कौन से देश में है, यह भी द्यान आपको जर्मनी में नेक्स्ट है मांट्रियल ठीक है क्नाडा देश में है और ये सेंट लॉरेंस नदी के किनारे बसा हुआ है। तो आपके क्यों साभिट अब होगा मांट्रियल नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है। सेंट लोरेंस नदी के किनारे बसा हुआ है और यह मांट्रियल नगर कौन से देश में है कनाडा में ठीक है नेक्स्ट आपके 9 नववा है सिड्नी सिड्नी जो नगर है वो ऐस्टेलिया देश में है ठीक है और यह कौन से नदी के किनारे बसा हुआ है डार्लिंग नदी के किन में है ऐस्रेलिया में नेक्स्ट के अफके टेंफ तेन्थ जो रुप्श है कियव जो राफ वह रूस देस में हैं और से देश में आता एक के लिगby बता है और उरूस दे में यह तो किनारे बसा हुआ है तो क्यूसन कुटप होगा आपके कीव नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है तो नदी कौन सी होगी नीपर और कीव नगर कौन से देश में आता है रूस में नेक्स्ट है आपके 11 है 11 है मोलमीन नगर का नाम क्या है मोलमीन और ये कौन से देश में आ आपके मौलमीन नगर कौन सी नदी के किनारे बसा हुआ है सालमीन नदी के और कौन से देश में आता है म्यानमार में नेक्स्ट है आपके ट्वल्थ है बारवा है केंटन केंटन जो नगर है वो चीन देश में आता है और ये शिक्यांग नदी के किनारे बसा हुआ है तो कुछ सम KPewa केंटन नगर कौन से नदी के किनारे बिसा हुवा है kicking और ये कौन से देश में आता केंटन नगर चीन में तो ये अपने नदियों के किनारे बिस्वा के पर्मुक नगर है उनके बारे में पढ़ाओ अब इस से आगे अपने next class में पढ़ेंगे आप इसको अपनी नोट बुक में नोट डाउन कर लीजिएगा और लेंड कर लीजिएगा ओके थैंक यू